मद्यप्रदेश के रतलाम से चलकर इनदौर जाने वाली ट्रेन में रविवार सुबह अचानक आग लग गई गनी मत रही कि हाग लगने के दोरान यात्री ट्रेन स्टेशन पर ख़्डी थी यात्री सुरक्षित उतर गई वरना बड़ा हाथसा हो सकता था आग लगने के करीब एक घंटे बाद दमकन पहुंची और आग पर काबू पाया गया। जानकारी मिलते ही रेलवे के आला अफसर मौके पर पहुंच गए। दरसल जानकारी के मुताबिक रतलाम से कुछ किलोमीटर दूर चलने के बाद पीतम नगर रेलवे स्टेशन पर कारवाई की जाएगी फिलहाल आग लगने के कारणों का पता नहीं चला है जाच के बाद स्पष्ट हो पाएगा। हम आपको बता देखी खेमराज मीना रेलवे प्यारो इंडॉर से मिली जानकारी के अनुसार आज सुबह रतलाम से इंडॉर की और जाने वाली ट्रेन डॉ रेलवे स्टेशन पर दी एम सी ड्राइवर मोटर कोच पर अचानक आग लग गई सारे बंदो बस्त कर लिए गए हैं DRM साहब भी मौके पर पहुंचने वाले हैं और फायर ब्रिगेड ने आल्मोस्ट मौके पर काम कर गया है आग पर काबू पा लिया गया इसके अलावा ज आज सुबह रतलाम डक्टरमेटकर नगर डेमू ट्रेन में पीतम नगर रेलवे स्टेशन पर जो ड्राइविंग मोटर कोच के मिडल जो कोच है उसमें आग लग गई अभी कहा है कि सारे बंदो बस्त कर लिए गये हैं जो हमारे DRM साहब है वो अभी साइट पर पहुंचने इसके अलाबा जो दूसरी ART और जो भी हमारे रिलिक ट्रेने हैं वो अभी जल्द वहां पोच रही है इसके अलाबा वहां पर कोई सभी सेफ है सारे पैसेंजर और पूरी तरह से सारा रेल्वे की तरफ से सारा इंजाम कर लिया गया है subscribe now to most exciting channel ever